नवस्कार स्वागत है आप सभी का आईश्मान भव में मैं हूँ प्रीती सेंग आईश्मान भव में आज बात ग्लुकोमा या काला मोत्या बिंद की ये आँख से जुडिये कैसे समस्या है जिसका अगर समय रहते इलाज ना करवाए गया तो धीरे धीरे आँखों की रोशनी कम होने लगती है और ये अंधेपन का कारण भी बन सकते है अगर भारत में देखा जाये तो ग्लुकोमा के मरीजों की संख्या दुनिया भर में सबसे अधिक हो सकते है नेत्र विशेशग ये भी अनुमान जता रहे है कि ग्लुकोमा आँखों की बिमारियों का एक समू है जिसके कारण अंधापन हो सकता है और इसे ठीक नहीं किया जा सकता है भारत में इस बिमारी से एक करोड बीस लाख लोग पीड़त हैं लगभग और नबे फीजदी से अधिक मामलों में तो इसका पता भी नहीं चलता अधिक ओमर, मदूबे, यानि डाबिटीज के रोगी रिफ्राक्टिव बिमारी इसके ग्याद संभावे जोखिम कारत भी हैं और ऐसे लोगों की बढ़ती आवादी के कारण ग्लुकोमा देश में एक तीजी से उभरती गैर संचारी ओकलर बिमारी बनने वाले हैं जबकि यहाँ पहरे से ही दुनिया के 20 फीजदी ने तरहीन व्यक्ती हैं ऐसे में आईए आज इसे लेकर थोड़ा जागरुक होते हैं जानते हैं समझते हैं ग्लुकोमा के कारण लक्षन और इलाज के बारे में और इस पर बात करने के रहे मेरे साथ दो खास मेहमान आज स्टूडियो में जुड़े हुए हैं डॉक्टर कीरती सिंग मेरे साथ स्टूडियो में मौझूद है जो की डिरेक्टर है गुरुनानक आई सेंटर मौलाना आज़ाद मेडिकल कॉलेज आपका बहुत बहुत स्टूडियो मेरे साथ दूसरी मेहमान जुड़री है डॉक्टर शिखा गुपता इसोसेट प्रोफेसर है आपका भी बहुत बहुत स्टूडियो में जैसे मैंने कहा लगबग 4 करोर लोग नेत्रहीन है यह उन्हें दृष्टी से संबंदित समस्या है और इनमें 16 लाख बच्चो भी शामिल है इसका नुमान जताये गया है मोतिया बिंद और इलाज नहीं कराई गई जो रिफ्राक्टिव बिमारियां है उसके बाद ग्लूकोमा भारत में अंधिपन का तीसरा सबसे बड़ा कारण है ग्लूकोमा आख से जुड़ी एक बिमारी है इसे काला मोतिया बिंद भी कहा जाता है ये बिमारी ऑप्टिक नर्व को नुकसान पहुचा सकती है ऑप्टिक नर्व वो नर्व है जिसके जरिये ही आखों से देखी गई जानकारी हमारे मस्तिश्क तक पहुचती है आम तोर पर आख के अंदर आसामाने रूप से बहुत अधिक दबाव के कारण ग्लूकोमा होता है लेकिन हमेशा ऐसा नहीं होता समय के साथ आख के अंदर बढ़ा हुआ दबाव आप्टिक नर्व के उतकों को नश्ट कर सकता है जिससे नजर कमजोर होने के साथ की अंधापन भी हो सकता है अगर ग्लूकोमा की पहचान जल्दी कर ली जाती है तो आखों की रौशनी को और अधिक नुकसान से बचाया जा सकता है ग्लूकोमा का सबसे आम प्रकार प्रामरी ओपन अंगल ग्लूकोमा है इसमें धीरे धीरे आँख की रौशनी कम होने लगती है इसके लाबा अन्ने को इस पश्ट लक्षन ग्लूकोमा के नहीं होते इसलिए जरूरी है कि साल में कम से कम एक बार अपनी आखों की गहन जाज करवाई जाए एक्यूट अंगल ग्लूजर ग्लूकोमा को नहरो अंगल ग्लूकोमा के नाम से भी जाना जाता है और ये एक तरह की मेडिकल इमर्जेंसी है जिसमें तुरंत डॉक्टर से संपर करना जरूरी है ग्लूकोमा को लेकर कई ऐसी साथानिया हैं जिने बरतना बेहत जरूरी है ताकि आखों की रोशनी को कम होनी से बचाया जा सके ग्लूकोमा को लेकर अगर आपके मन में भी कोई सवाल है तो आप हमारे कालिकरम का हिस्सा बन ये हमारे नमबर लगातार टीवी स्किन पर फ्लाश हो रहे हैं आप कॉल कीजे या स्वास्ते भी शेशके मौजूद है आपके तमाम सवालों की जवाब देने के लिए डॉक्टर कीरती सेंग हमने ये मोटे तोर पर ग्लूकोमा के बारे में बताने की कुशिश की है आप थोड़ा सा समझाईए कि ग्लूकोमा बाकी और जो आँखों से जुड़ी बीमारिया है उनसे किस तरह से अलग है ये क्या है प्रीती जी ग्लूकोमा या काला मोतिया जिसको कहा जाता है ये अन्य बीमारियों से काफी डिफरंट है especially इनका जो नहोगी प्रिश्टितों को यह जाता है तरचमा जेशाब है तरचिक वंचे sail18, मंट्टू का के लियओं हुद्ध हेमेंज़ सोफेथ हो fund कोटिया से सफेखो जाता है जब से दिश्टी कम होगाती है किया जबकि उसमें डैमेज हो जाता है, इससे जो नर्व इंपलसे वो नहीं पहुंच पाती है और बाकी, most of the बीमारियां, जैसे आपने बताया, cataract या refractive error ये शुरू-शुरू में irreversible blindness के कारण नहीं होते हैं, reverse हो जाते हैं, वापस हो सकते हैं जैसे cataract lens डालने से वहकुल ठीक हो जाता है, refractive error चश्मा टाइम से ठीक हो जाता है और glaucoma is the cause of irreversible blindness, जितना डैमेज नस को हो जाता है, वो सदा के लिए हो जाता है इसलिए इसके जल्दी इलाज की जुरूत है, दूसरी बिमारी इसमें भिन क्या है, कि इसके लक्षन खास होते ही नहीं है तो इसको हम चोर कहते हैं, क्यूकि ये चोरों की तरह आता है और ना मरीज को पता चलता है कि मैं आस्टे आस्टे में रौशनी जा रही है क्योंकि इसकी रौशनी साइट से जाती है शुरू में चेंटरल विजन प्रिजर्व रहती है तो इसको थीफ अफ साइट कहा जाता है इसलिए ये भिन है तीसरा ये साइलेंट पेन नहीं होती है जादा इसमें अक्यूट अंगल क्लोशर ग्लाकोमा बहुत रेर होता है जिसमें पेन होगी तो इस साइलेंट इस इर्रिवर्सिबल और ये आहिस्ता आहिस्ता आता है तो पता भी नहीं चलता है ठीक है तो बड़ी बात उन्होंने जिस तरह से डॉक्टर बता रहे हैं आहिस्ता आहिस्ता आता है और सबसे गंबीर जो बात इसे लेकर है कि मरीज़ को खुद ही नहीं पता चलता कि वो धीरे धीरे ग्लोकॉमा का शिकार होता जा रहा है डॉक्टर शिखा गुपता हैं सपोज हमारे परिवार में हमारे दादा दादी या किसी और अन्य रिलेशन्स में किसी को काला मोतिया है तो हमें बहुत हाई रिस्क है कि ग्लोकॉमा हो सकता है तो ऐसे मरीज़ों को जरूर अपने आपको तुरंथ प्रस्तुत करना चाहिए अपने नजदीकी विशेशाग्य के पास काले मोतिया की जाँच कराने के लिए दूसरे कारण है कुछ हाई रिस्क ग्रूप्स हैं हमारे पास जैसे कि कोई steroid यूज कर रहा है अगर कोई inhalational steroids puff के तौर पे या चमडी पे steroid लगाना या बच्चों को कई बार allergy हो जाती है वो आँखों में steroid की drops यूज करते हैं ऐसे कारणों में लंबे समय से steroid यूज करने पे काला मोतिया बन जाना बहुत आम बात है और क्योंकि जैसे मैडम ने बताया ये थीफ है एक चोर है तो pressure बढ़ा रहता है नज़र जाती रहती है side की नज़र जाती रहती है patient को पता नहीं चलता तो ऐसे तोर में अगर कोई मरीज सफेद रंग की steroid की drops आँखों में डाल रहा है ये steroid किसी अन्य फॉर्म में उप्योग कर रहा है तो उसको अपने doctor को ज़रूर दिखाना चाहिए क्योंकि काले मोतिया बनने का chance बहुत जादा हो जाता है तीसरा जो हम बहुत commonly देखते हैं काले मोतिया का कारण वो बच्चों में भी हो जाता है तो कई बड़ बच्चे पैदा जब होते हैं उसको हम bulls eye भी बोलते हैं कि आँखों का size बड़ा होता है इसके लावा पानी निकलना आँखों से या आँखे बंद कर लेना light में जाने के बाद तो वो काले मोतिया के बच्चपन में लक्षन है जो बड़ो में इतना commonly नहीं देखते तो अगर अभी भावकों को ऐसा लगे कि उनके बच्चों को ऐसा कोई symptom है तो तुरंथ डॉक्टर के पास पेश करना ज़रूरी है क्योंकि जितनी जल्दी बच्चों में surgery की जाए इस चीज़ के लिए और बड़ो में भी एक बार नज़र चली गई irreversible जैसे माडम ने कहा एक बार नज़र चली गई तो वापस नहीं आएगी तो जितनी नज़र है उसके रोक थाम के लिए कि नज़र वहीं पर रुक जाए आपका आगे का जीवन अगर आप दवाई टाइम से डालें अपने डॉक्टर से निरंतर संपर्ख बना के रखें तो ऐसा नहीं है कि आपको ये आपकी दृष्टी चली जाएगी ऐसा बिल्कुल भी नहीं है इस बिमारी का इलाज है और आपकी नज़र वहीं पर थामी जा सकती है बशरते आप अपने डॉक्टर के साथ और निरंतर संपर्ख बना के रखें तो ये सबसे बड़ी बात है कि आँखों की जुजांच है वो समय पर करवाते रहें ज़रूरी है पहले कॉलर हमारे साथ जुड़ गई है तरला बेन ने हमें कॉल किया है गुजरात से हमारे साथ जुड़ी है आपका बोट-बोट स्वागत है तरला बेन जी बताएए क्या सवाल है आपका मेरा प्रस्मा है ओपन एंगल ग्लुकोमा के लिए आखों में डाले जाने वाले ड्रोफ सरकारी अस्पतालों के अंदर नहीं है और जंदन बेडिकल स्टोर के अंदर भी नहीं है यह सा क्यों ठीक है दॉक्टर सरला जी आखों में ओपन एंगल ग्लुकोमा ने आपकी जागुपता बहुत आपकी पर जानकारी बहुत अच्छी है बिक़ुत कम लोग यह जानते हैं कि यह अप्ण आंगल ग्लुकोमा क्या होता है और छोज़ अंगल बहुता है तो आप यह और ग्लुकोमा की अक्सर जो दवाई दी जाती है वो हम हिंदुस्तान में लगबग हर हस्पताल पे और हर सिटी में हैं अपलब्ध हैं, आपकी कौन सी दवाई है हमें नहीं मालूम है, पर एक बीटा ब्लॉकर होते हैं, आलफा एगुनिस्ट होते हैं, और प्रोस्टर ग्लैंडिन होती हैं, ये हिंदुस्तान में लगबग हर हस्पताल में और हर केमिस्ट के पास अपलब्ध हैं, क्योंकि ये बह वहां जाके उनके डॉक्टर से पूछिये, ये कहां मिलती हैं, अगर बाइचांस उस हॉस्पिटल में अभी नहीं हैं, तो आसपास के केमिस्ट के दुकानों पे बड़े अराम से मिल जाएंगी, और आपको ये भी बता दो कि ये दवाई चो हमने नाम लिये हैं, अगर ये इंडियन सिटिसन्स को उपलगत है, वही दवाई बहार बहुत मेंगी है, ठीक है, तो ये बहुत ज़रूरी जानकारी है, जो यहां डॉक्टर ने दी है, और जैसा आपने जिक्र किया, ओपन अंगल ग्लॉकोमा और क्लोस्ड अंगल ग्लॉकोमा की मैं चाहोगी थोड़ा स आप थोड़ा सा और विस्तार से इसके मारे में बता है, बहुत ही इंपॉर्टन सवाल पूछा है नो ने, और ये बहुत अच्छा सवाल है क्योंकि हिंदुस्तानी जो एशियन से खासकर और हम इंडियन्स भी एशियन्स में ही आते है, एशियन्स और जैपनीज और चाइन जितनी भी स्टाडिज हुई है, हॉस्पिटल बेस्टाडीज अगर माने, तो एक मरीज अगर ओपन एंगल क्लोजर का आता है, और अगल क्लोजर जो बिमारी है, अगें, आप पुछेंगे, कैसे पता चलेगा कि एंगल क्लोजर है, क्योंकि दोनों ही साइलेंट होते हैं, पर अंगल क्लोशर उनफोर्चुनेटली साइलन तो होता है पर उसका प्रेशर बहुत जादा होता है और वो बहुत जल्दी अंधापन करता है। उसकी, how do you, how can you diagnose it in time is, आपके टेस्ट होते हैं जिसमें एक टेस्ट है बहुत इंपोर्टन गोनियोस्कोपी, उसमें हम छोटा सा मिरर आँख पे लगाते हैं और डॉक्टर मिरर लगाके आपको मशीन पे बिठाके चेक करते हैं कि आपका एंगल जिसमें से एक्वस एक पदा करते हैं और यह गोनियोस्कोपी का टेकनीक सब ग्लाकोमा स्पेशलिस्स को सिखाया जाता है उनको आता है तो मेरी यही गुजारिश रहेगी आपके इस प्रोग्राम के थ्रू क्योंकि मैडम ने बहुत अच्छा सवाल पूचा है यह जितने भी ग्लाकोमा की स्क्रीनिंग के लिए जाते हैं यह ग्लाकोमा के फॉलो अप के लिए जाते हैं आप यह जागरुकता रखिये कि डॉक्टर से बुछना है कि एक तो आप हमारा प्रेशर चेक करें एक हमारे पढ़दे की जांच करें जिसमें फील टेस्टिंग होती है और एक आप हमें आंक की नस्की जा तो ग्लॉकोमा डाइग्नोसिस के लिए भी चार पैये होते हैं, आयोपी, प्रेशर, डिस्क एवालुवेशन, विज्वल फील्ड और गॉनियस्कोपी, लास्ट वान, वार डिसाइडिंग की एंगल क्लोजर है, क्यों इंपोर्टन है, क्योंकि एंगल क्लोजर अगर टाइम स है, क्योंकि जो प्रोग्रेशन है, वो रुख जाती है, बिलकुल, बिलकुल, अब अगले कॉलर की तरफ रोख करेंगे, MZ खान हमारे साथ जुड़े हुए है, महराश्य से इनोंने हमें कॉल किया है, आपका बहुत बहुत स्वागत है कारिकरिम में, आप प्रशने पूछ सकते हैं, बताइए क्या सवाल है आपका, खान साथ टीवी के आवास कम करके एक बार में सवाल पूछी अपना, आपकी आवास साफ नहीं आ रही है, बताइए, आपकों करोड़ी है, जी, पताइए, मैं ये जाए आएका ब्रूजर के मुझे आवरे ढूप करोड़ी है, करो अब जीए कि मुटर देमेंट मेरा प्रशने बहुत स्वाल है, तो होतरा लेकिन आग से जिखाई भी दिखा आग साइस निखाई चाइटा और मैं अक्तर लेप जाने वालों किसमर टकलाता रहता। यह जो शूपी हो जायाए बाद में जाकर लेकिन अंगी तो अंबर के तरफ दोर्फे लेकिन हो जा रही है लेकिन हो गई यह सफय को ठीक है तो इसका कोई टीक्मेंट है अगे? ठीक है डोक्टर? खान साव आपने बहुत अच्छा सवाल पूचा है तो हमारी आखों में हर चीज इंटरलिंक्ट है अगर हमारा आखों का प्रेशर बढ़ेगा तो ना सिर्फ नस्पे असर करता है हमारी जो पुतली है जिसको कॉनिया हम कहते हैं कोई आप सफेदी की बात कर रहे हैं उस पे भी डिरेक्ट असर पड़ता है तो अगर लंबे समें तक हमारा प्रेशर बहुत हाई रहा ऐसा हो सकता है कि आप अपने डॉक्टर से बाद में मिले हो तो फिर भी प्राइमरी ट्रीटमेंट जो है आपकी बिमारी का वो प्रेशर कम करने का है कई बाद दवाईयां एडवान स्टेजर में काम नहीं कर पाती है क्योंकि जितना आपका मोतिया बिंद जादा होगा उतना कम प्रेशर रखने की जुरुरत है इसको हम टारगेट आयोपी कहते हैं तो अगर करेबाद दवायां डालने के बावजूद भी वो प्रेशर मेंटेन नहीं है तब आपके डॉक्टर आपको सर्जरी के लिए रिकमेंट करेंगे जिसमें प्रेशर कम करने के लिए जिसमें आपका टारगेट आयोपी अचीव हो जाए और अगर आपका प्रेशर अचीव हो जाए ठीक हो जाए तो आपकी पुतली बदली जा सकती है पर उसके लिए निरंतर आपको सही डॉक्टर के पास जाना जो specialist doctors हैं कॉनिया के लिए पुतली के लिए या काले मोतिया के लिए वो बहुत आवशक है और आपका प्रेशर मिंटेन करना बहुत ज़रूरी है और रही बात आँक के छोटे होने की तो जब बहुत ज़दा प्रेशर बढ़ जाता है आँकों में देखने की शमता नहीं होती और दर्थ वगेरा होता है तो एक auto response होता है हमारे body का कि कई बार आँक छोटी होने लग जाती है जब उसमें जान नहीं रहती तो उस case में हम उसको वापस नहीं ला सकते तो glaucoma के लिए सबसे important है तब ही हम कहते हैं चालिस वर्ष के बाद अगर कोई भी चालिस वर्ष से उपर हो गया है जैसे अब हर साल अपना body का चेक अप कराते है शुगर के लिए, blood pressure के लिए वैसे ही glaucoma जो है काला मोतिया, यह आँखों का pressure है और इसके लिए हर साल आपको screening कराना जरूरी है क्योंकि यह silently आता है जब तक आप डॉक्तर के पास नहीं जाएंगे यह बिमारी आपकी पता नहीं चल पाएगी तो सही टाइम पर पकड़ना और फिर उसका इलाज करना सबसे जरूरी है ठीक है अगले caller अशोक ने हमें कॉल किया है दिली से मारे साथ जुड़े है अशोक जी आपका स्वागत है कारेकरे में प्रश्ण आप पूच सकते हैं बताएए लामस्कार बताएए जसे में नहरब ती सावातिन नंबर का नाम जो आई साइड का नंबर है जी तो आने वाले जम नग टाइम में कोई पुछी दिकत है क्या है आपे कह रहे हैं कि अगर आप चश्मा हटा दे लेजर ट्रीटमेंट लें जी जी डॉक्टर ये काले मुद्य से कुछ तरह लिंक है पुरा लिंक नहीं है जैसे हमारा जो हम लासिक सरजरी करते हैं या लासिक के बाकी सरजरी होती है चश्मा हटाने के लिए नंबर वान चश्मा हटाने से पहले आप एक डॉक्टर से जरूर संपर्क में रखिये कि आपका जो कॉर्णिया है आगे का जो सफेद जो में कुल ट्रांस्पेरन पर्त होती है उसको कॉर्णिया बोलते है तो कॉर्णिया थिकनस आपकी सही होनी चाहिए उपरेशन से पहले दूसरा बहुत जरूरी है कि परदा चेक कराएं वो भी पुदली डालेट करके पूरा परदा चेक कराएं कि पीछे कोई ब्रेक तो नहीं है यह दोनों चीज़ें और एक दो और टेस्ट होते हैं जो जरूरी होते हैं उसके बाद ही आप यह चेश्मा हटाने का ऑपरेशन करवाएं चेश्मा अटाने के operation कोई भी operation हो बिना risk के नहीं होता और आम तोर पे इस operation में जादा complication नहीं आती है बर जब तक जैसे कि glaucoma की बात हो रही है जब ये operation होता है चेश्मा उतारने का उसके बाद हम काफी देर तक steroid देते हैं और जैसे रॉक्टर शिखा ने पहले भी बोला जो लोग steroid responders होते हैं क्योंकि नॉर्मल पब्लिक में 5-10% लोग हो सकते हैं in different races अलग-अलग हो सकते हैं तो वो responders जो होते हैं उनका pressure बढ़ जाता है तो वो ज़रूर चेक कराते रहें जब आपने ये surgery करा लिए चेश्मा उतारने की लैसिक की बात करें तो उसके बाद pressure एक बारी ज़रूर चेक कराएं 6 हफते बाद और 6 मैने बाद और अगर डॉक्टर कहते हैं कि आपको risk है गलाकोमा का तो फिर every one to two years आप चेक कराते रहें क्योंकि एक बारी जब cornea पतला हो जाता है जो लैसिक में होता है तो pressure की checking भी हमारी erroneous हो जाती है तो वो risk factor बढ़ जाता है otherwise surgery is बहुत common surgery है ये और normally बहुत safe surgery है तो लैसिक treatment को लेकर डॉक्टर ने जो आपके मन में बात है वो clear करने की कोशिश की है इसके लावा एक और caller है सूरिपाल ने हमें कॉल किया है मद्रप्रदेश से माँ सा जुड़े हुए सूरिपाल जी आपका भी स्वागत है आप प्रशन पूछी अपना सूरिपाल जी आप सवाल पूछ सकते हैं मैं मेरी हैश 26 है मेरी आँखों में जलन होती है और आखे छोटी होती है क्या ठीक्मेंट करवाया है तो मेरी आखों का कोई नंबर बगेरा नहीं है पर फिर भी जलन और ऐससे होता है ठीक है, क्या वज़व हो सकती है रॉक्टर शिया खुपता सकती है सुरिपाल जी ये जो आप बता रहे हैं जलन का होना और आखे छोटी होनी इसके दोतन कारण हो सकते हैं पेशली आजकर जो पलूशन हम देखते हैं प्रिदूशन के कारण अलर्जी बहुत जादा कॉमन है उसमें आखे रियाक्ट करती हैं पलूशन को और उसके कारण अलर्जी हो जाती है और उसके करण हमारी आसों की परत प्रॉपरली नहीं उसको कवर कर पाती जिसकी वैसे ये symptoms देखे जाते हैं और कई बार अंधुरूनिक ये हमारी dry eye disease हो सकती है जिसकी वज़ेसे ये हो तो इसके लिए आप आँखे धोना ट्राइ कर सकते हैं और तब भी अगर नहीं जारा तो कई बार चश्मे का नंबर भी ये तीसरा कारण है जिसकी विज़ेसे ऐसा हो सकता है तो अगर आपको लगता है कि बिमारी परसेस्ट कर रही है तो अलर्जी की बहुत ही फाइदे मन दवाया हैं हमारे पास और दो तिन हफ़ते के कोर्स में आपका ये ठीक हो जाता है तो आप किसे भी नज़ी की विशेशग्य से मिल सकते हैं और अपना इलाज करा सकते हैं बिल्कुल संभव है डॉक्टर कीति सिंग आप लगोंने एक बात बोली है कि पता ही नहीं लगता और जो ग्लुकोमा है वो अपना शिकार बना लेता है ऐसे मैसे कौन सी बड़ी बाते आप बताना चाहेंगी दर्शिकों को ताकि वो जागरुख हूँ जिन पर नज़र रखनी चाहिए और वो ग्लुकोमा को निमंतरन दे सकती है जी एक तो जैसे हमने बोला क्योंकि हम वे इंडियंस वे ब्राउन पिग्मेंट रेसे तो हमारे आंगल कोजर होता है दूसरा हमारी जैसे 40-45 यर्स के बाद एज बढ़ेगी उसके बाद ये रिस्क हो जाता है ग्लाकोमा का तो रिस्क फैक्टर्स आर एज एज चोटी शिक जरूर करा लें अपना 42-43 के बाद अगर कोई भी स्टिरॉइड का सेवन करता है जैसे स्टिरॉइड आंक में खुझली जैसे अभी सूरच पाल जी ने पूचा कि अलर्जी है उनको तो इलर्जी में अक्सर क्या होता है पेशिंट्स किसी भी केमिस्ट के पास चल जाएंग और चैमिस्ट उनको कोई भी दवाई पकड़ा देगा जिसमें यूजिली स्टिरॉइड होता है उससे उनकी घुझली एकदम ठीक हो जाएगी और अगली बारी वो बिना चैमिस्ट के पास गए वो ही दवाई का पास लेकर दबा लेकर फिर से कहेंगे रिपीट कर दीजे तो यह बहुत कामन काउज होता है इचेंग के लिए जो स्टिरोइड देते हैं उससे काले मोतिय हो जाता है तो जैसे एक और सवाल आया था रिफ्रैक्टिव एरर का जिनका ओपरेशन हो चुका है हाई-मयोपिया यह सारे रिस्क फैक्टर्स होते हैं काले मोतिय के और क्योंकि यह साइलन्ट होता है और यह रिस्क फैक्टर्स जब हैं तो एवरी येर एक स्क्रीनिग ज़रूर करा चाहिए और जैसे मैंने का स्क्रीनिंग में चारों चीजे होनी चाहिए को नियोस्कोपी प्रेशर फील्ड और पंडस डिस्क वैलुएशन पर्दे की चांज बिलकुए के दाना जी हमारे साथ कॉल पर जुड़े हुए हैं हैधरबाद से उन्होंने हमें कॉल किया है आपक सादर्टोर शचरिपादा तर बिलकुण भरेस प्रेसे खाले से जन्होंने का तुड़े हैं है और जाना ज्योंने कि तो इस स्टेर्टी जिसे हैं नुड़े हैं है आपकॉल पाम हुए हैं है हैं फस्ताम की उस्ते उस्ते ситу और मेड़ित पाम में पीना स्प्रिग एल्ज़ सर देखिए जो आपकी प्रिजेंटेशन है आपके फादर की कि उनको 72 यर्ज में 90 परिजन चला गया है तो इसी के बारे में हम बात कर रहे थे कि इस अ वेरी वेरी कॉमन प्रिजेंटेशन बट अगर हम एक जागरूक नागरिक हैं अपने सहत को लेकर जागरूक है अपने प डालेंगे उसमें preservatives होते हैं जिससे allergy हो सकती है और कई ऐसे reaction हो सकते हैं अपने डॉक्टर से एक बार फिर से मिलिए क्योंकि आजकल हमारे पास preservative free drops भी हैं जिससे allergy की संभावना कम हो जाती है पर फिर भी कई मरीजों में ये संभावना बनी रह सकती है कि दवाई change करने के ये preservative free दवाई देने के बाद भी ये जो allergy है या जो tolerate नहीं कर पा रहे और ये अगर tolerate नहीं कर पा रहे तो drug ना use करने का बहुत बढ़ा कारण हो जाता है जिससे हम अगर डॉक्टर से ना मिले तो हमारा काला मोतिया बढ़ सकता है तो जरूरी है कि आप इस situation को लेकर कि आप आपके फादर नहीं कर पा रहे हैं दवायां अपने दॉक्टर से मिले अपके दॉक्टर आपको सही एड्वाइज देंगे तो दवायां चेंज करेंगे दवायां चेंज करेंगे दवायां चेंज करने के बाद भी अगर फाइदा नहीं हो रहा है प्रेशर कम नहीं हो रहा अपने जब पिता जी के लिए ड्रॉप्स डालते हैं, अक्सर ये मरीज ओल्ड होते हैं, एक ड्रॉप को खोलना और आँख में डालना असान नहीं होता, दवाई खाना असान होता है, आँख में ड्रॉप डालना असान नहीं होता, तो ये एक टेक्नीक उनको सिखाना होगा, जो पॉकित बना पर दवाई डालना है उसके बाद एक टिशू या रुमाल रखना है और एक्स्ट्रा दवाई को जो बाहर गिर गई है उसको पोँचना है और आँक को बंद रखना है इससे क्या होता है क्योंकि जो जो ड्रॉप डली है वो आख के अंदर जाए जब हम आख बंद करेंगे तो वो ड्रॉप गिरेगी नहीं बाहर अंदर जाएगी और जो फालतूर दवाई बाहर गिर जाती है वो स्किन में अलर्जी करती है तो उसी टाइम उसको पोँच ले और लेट के दवाई डाले और एक इंपोर्टन चीज होती है जो नांक और आंक का रस्ता होता है बीच के में इसको आप बंद कर लें इसको यह सिंपल दो तीन चोटी ट्रिक्स हैं कि दवाई जो डल रही है जो बहुत जरूरी है डालना उसका इफेक्टिव हो और उसके साइड एफेक्स नहीं हो दूसरा जो मेरे को समझ में आए कि पैर में सोज़श होती है कि प बहुत जरूरी है और साइड एफेक्ट नहीं आए और उनली वान ट्रॉप शुड गो इन अकसर क्या होते है जैसे अब बुजर्ग हैं 72 यह बहुत मुश्किल है कि एक ही दवाई डालो अकसर आप देखेंगे दो से तीन बुंदेट डल जाती है और वह बाहर गिर जाती है उसी लिए पहुचना जरूरी है और लेट के डालना और आख फलक को बंद करना और नाख आख के रास्ते को बंद करना अभी लग रहा है कि बहुत मुश्किल है सब कुछ बट एक बारी जब पेशेंट सीख चाते हैं वो बड़ी अराम से बड़ी खुशी से करते हैं विका कि बंचर वेस्ट होती है तो को स्टेंगे डिडियू सो बिल्कुल तो यह बहुत अहम बात है जो डॉक्टर ने हां बताई है अगले कॉलर हमारे साथ प्रियंका जुडी होई है दिली से इनोंने अमें कॉल किया है प्रियंका आपका सुगत है बताई आपका क्या सवाल है अच्छी मेरी मदर को ग्लुकोमा था और अभी मेरे को ट्राइ आईज है क्या ये ग्लुकोमा और ये दोनों जो प्रप्रब्लम्स है आप लोगों ने कहा कि कहीं न कहीं अनुवांशिक भी हो सकता है अगर मान लीजे किसी के आखे कमजूर एंपामले में अपकी एज क्या है प्रियंका जी मेरी एड इसकमें 40 है और मेरी मदर एक्षायज हो गई है मगर उनका ली ए 45 47 के आसपास ही हुआ और एक इंपॉर्टन चीज होते हैं सॉरी तो हीर आपकी मदर का स्वर्गास हो गया उनकी जब तक वो जीवित रहीं उनको ब्लाइनस तो नी हुई? ने ब्ला अग्रेसिव ग्लाकोमा तब होता है जब इलाज नहीं हुआ हो बट एक अग्रेसिव ग्लाकोमा होता है एक दूसरा होता है अनुवांशिक बिलकुल होता है तो आपको चेक आप 40 की बाद वैसे हमें कराना चाहिए क्योंकि आपकी फैमिली इस्ट्री एक पेरेंट में पॉ सेवन नहीं करें और जो आपकी ड्राइनस है आइस की ड्राइनस आज कल हम बहुत कॉमनली देख रहे हैं इस्पेशली लेडीज में और मोर ओफन यंगर पीपल अलसो बिकॉस अग्सेशिव फॉटर और मोबाइल फोन तो उसका भी हम मोबाइल फोन के बिना भी नहीं रह स क्ल आपका सुатовन हैं और मोबाइल आपका मलाओ उकलिओर आट आपका ड्रीच के अखना की को लिगते हैं इसके आपको टर बिट नहीं हो रहे हैं यूद यूजब लिचेँ करा लिजेगा आपकी मदर को ग्लाकोमा थॉ रुभॉ नहीं अपका लिचिए ख्याइज प्रिपाइल ठीक है और श्यूपी कोडिते हैं। उप्ली करा लिचेगा। इंस आपका लीचिरॉ थापिञे पर से घृँभॉ अगली गॉदर ód दॉली हमारे साथ जुड़े हुई है आपका स्वागा थे डॉली सवाल पूर सकते हैं नमस्कार बताईए क्या प्रशने आपका अच्छी मैडम मुझे दो महीने से लगातार मेरी आंखना वो राइट साइड की वो लगातार बिलिंग करती रहती है बीच में रुकती है थोड कई लोगों के साथ ये दिक्कत होती है जिसे आंख फड़कना कहते है वो उनको लगता है ठीक हो जाएगी लेकिन ये कभी-कभी 15-20 दिन तक चलती है फिर रुप जाती है ये किसी चीज़ का संकेत है कि आंखों से जुड़ी है ये हमारी आखों का एक इंट्रिंसिक मेकानि है कि उसको ठीक करने की कोशिश करें पर अगर आपको severe dry eyes है या allergy है जिसका ठीक प्रकार से अचार नहीं ले रहे हैं तो ये continue रह सकता है तो ये dry eyes allergy बहुत common cause है इसको blepharospasm कहा जाता है अगर इन सब ठीक करने से भी हमारी ये problem persist करती है तो इसको essential blepharospasm कहते हैं जिसको कई हमारी नसे continuous firing करती रहती है तो उसके लिए कई बार हमें injections का भी प्रयोग करवाना पड़ता है जिसका असर तीन से छे महीने के लिए रहता है और आइलिट्स पर लगाया जा सकता है वो injection तो graded response हम देखते हैं कि डॉक्टर के पास मिलिये पहले कुछ भी dry eyes या allergy है वो ठीक क भी हो चुका है तो most likely local cause होगा तो घबराने की जुरत नहीं है पर दिखाना बहुत जरूरी है बिलकुल इसके लावा जब आप लोगों ने बात की है computer और gadgets की बात की है डॉक्टर में यह समझा चाहूंगी pollution की भी बात थी तो क्या यही factors हैं जो कहीं न कहीं ग्लाकोमा जैसी बिमारियों का कारण भी बन रहे हैं कि यह सारे factors भी मिलकर असर डाल सकते हैं क्यों इतनी बड़ी संख्या में हम भारत में देख रहे हैं कि ग्लाकोमा के कारण अभी तक तो कोई link मिला नहीं है pollution का ग्लाकोमा से but eye health अगर हम ocular health की बात करें या पूरा शार क्योंकि आस्तमा के लिए steroids का यूज होगा और cardiovascular diseases के लिए बाकी चीजों का यूज होगा उससे ड्रग से ग्लाकोमा हो सकता है but other diabetes again but यह सारी lifestyle diseases है कुछ ना कुछ तो metabolic disease जितनी भी है diabetes, hypertension, cardiac lifestyle है, pollution से हैं और smoking से हैं और sedentary lifestyle से हैं and stress से हैं तो वह सब अगर हम कम करने तो बहुत से बढ़िया बात है बड़ जैसे ग्लाकोमा की बात करें तो इन से अभी तक कोई लिंक ग्लाकोमा का नहीं है बट अगर अक्सर हमारे ग्लाकोमा के मिरीज लिटल ओल्डर होते हैं 60 प्लास होते हैं उनमें अक्सर अगें हाइपर टेंशन, diabetes, आस्मा कुछ और बीमारी भी ह और जहां तक कि कंप्यूटर की बात है और ड्राइस की बात है ग्लाकोमा की सारी दवाईया तो कि उसमें प्रेजर्वेटेव होता है वो अपन हमारी टियर फिल्म को जो आख की तरलता के कारण होती है उसको एफेक्ट करती है तो ड्राइनस आफ्टर ड्रॉप्स अव्लाक अब जादा हो सकती है तो वैसे लिंक हो सकता है ठीक है और इसलिए रही है आपने पूछा क्यों बढ़ रही है एक तो जागरुकता बढ़ गई है डाइग्नोसिस बढ़ गया है अब पेशेंट आ रहे हैं जो कि पहले आते ही नहीं थे दूसरा विकार्ज ओफ साइंस प्र प्रण फाक्टर्ज हैं जो कहीं न कहीं कारण हो सकते हैं क्यों इस बीमारी के जो बड़ी संख्यामी केसे वो आते हम देख रहे हैं नरेंदर एक कॉलर जुड़ गया है हमारे साथ उत्तर प्रदेश से इनोने में कॉल किया है आपका स्वागत है नरेंदर बताइए क्या प पुत्ली सड़ती हो ठीक है आपने एक ही डॉक्टर को दिखाया है आपकी उम्र क्या है नरेंजी आपकी उम्र कितनी है मेरी उमर लगबग 50 साल के गरीव हुग ठीक है और यह समस्य आपको कितने दिन से यह समस्य मों को एक साल हो गवा ही लगवा अब आट महीं नहीं अज महीं आपकी आप आप चैश्मा लगाते हैं नस्दीका तो यह जो हमारी जो हमारी एज होती है इस टाइम पे नस्दीकी चैश्मा लगता है तो कई बार नजर कमजोर होती है हमें पास का कम दिखाई दे रहा होता है पर हम इसको इग्नॉर करते रहते हैं तो यह भी बॉडी का मेकानिजम है रियक्ट करने का कि आपको जाकर चश्मा लगवाना चाहिए इससे साफ तो दिखेगा ही इसके अलावा जो भी ब्लरिंग जो भी रेडनेस हो रही है वो सब चली जाएगी इसके अल आपको ब्लर्ड दिख रहा है और सिंस आप जोर लगा रहे हैं देखने के लिए तो आपकी आँखों की मास पेशिया ओवर्स रियक्ट करके इस तरह से पेन कंप्लेन कर सकती हैं तो यह एक दूसरा कॉस हो सकता है इसके लावा काला मोतिया इसमें प्रेशर बढ़ जाता है वो अलर्जी है आपको और इसके दवाई डालने से आपका यह लाली पन और यह ठीक हो जाएगा इसके लावा बहुत सारे दूसरे कारण है जिसकी वैसे लाली हो सकती है दर्द हो सकता है जो थोड़ा कम कॉमन देखे जाते हैं पर वो आपको डॉक्टर जैसे यूवियाइ के पास जाने की बजाए जो जश्मा देते हैं उनके पास जाने की बजाए अब ऑफ्थाल्मलोजिस्ट जो की आई स्पेशलिस डॉक्टर होते हैं उनको दिखाएंगे तो आपकी कारण पकड़ा जाएगा उसके अनुरूब आपका इलाज हो पाएगा बिल्कुल और अब स चुल दिखाया हो मार्च मरे को मैं दिखाया था इन्ट में मेरा बाया आंक में मेय दिखाई कॉम पढ़ता है एल शॉक्षी ठीक होतेज़ का घड़ जा रहा है अच्छा, ठीक है ठीक है नग sister shevin son English है मेराओ तक कहा हुआpen स्थी और लामेट में दे हम दवाल wray तो ने एक फोग प्रेस्टेवल है ठीक है सतनाराइन जी आम बहुत अच्छे तरीके साप उने ही सुन पाएं दॉक्टर कृती सिंग इनको जाएंगा ने दिखाया था और लेफटाइमे कम दिख रहे हैं यह दोनों ही दवाईया कालिम होती है वाली है जैसे हमने बोला बाइ जैसे हमने बात करा सतनाराइन जी कालम रोतीया की दवाईयों या औपरेशन के सेवन से रोष्णी कभी वापिस नहीं आती है जो चली गई वो कभी वापिस नहीं आती है जो बची होई है जो रह गई है वो ठहर जाती है तो अगर आप उमीद करें कि वापिस आईगी वो पर जो है रेमेनिंग है वो बिल्कुल रहेगी तो दवाई का आप रेगिलरली इस्तमाल करिये और जैसे हमने पहले बताया कि एक ड्रॉप ही डालिये लेट के डालिये अराम से आख बंद करिये उसके बाद पांच मिनट और दवाई को बीच में भूलियेगा मत अकसर क्या हो हम अपने मरीज को अकसर बोलते हैं जैसे सुबह की चाय आपकी निर्धारिते 7-8 बजे पीनी है शाम की चाय आपने 6-7 बजे पीनी है तो आप ड्रॉप्स को यूज करिये कि मिरको सुबह की चाय शाम की चाय के लिए से डॉर्जॉक्स दी है आपको वैसे डाल सकते है और आपको खाना काने के बाद सोने से पहले डालनी होती है अकसर तो वो टाइमिंग फिक्स कर लिए ताकि आप भूले ना और दूसरा क्या होता है जैसे हमारे मरीजों में होता है आप में हो सकता है नहीं हो कि after few years or few months मरीजों को यह लगता है कि हमारे को दवाई से कोई लाब हुआ नहीं नुकसान हो रहा है पानी आ रहा है लाली हो रही है प्लस दवाई का कॉस्टिंग भी है मेरे को रोशन बड़ी नहीं तो अक्सर मरीज दवाई डालना बंद कर देते हैं यह मत करिएगा कभी भी क्योंकि हम बार बार यही दोरा रहे हैं और इसी का इंपॉर्टन्स है कि दवाई से रोशनी वापिस नहीं आएगी रुक जाएगी जितनी बचे हुई है जैसी प्रेशर कंट्रोल रहेगा रोशनी रुक जाएगी तो दवाई बंद मत करिएगा चाहाई उससे बेनेफिट आपको महसूस ना हो रहा हो पर वो बाकी चीजों को आपकी रोशनी को रोख के रखी हुई है ठीक है डोक्टर शिका कुपता किसी पी जब बिमारी की बात होती है तो खान पान और व्यायाम दो चीजों की बात जरूर होती है अब अगर हम गलोकोमा की बात कर रहे हैं या आँखों से जुड़ी और जो समस्या हैं आँखों की का व्यायाम भी कितना जरूरी है और खान-पान इसमें कितनी बड़ी भूमिकाने भात है जैसे कि आप से डिसकस हुआ है कि काला मोत्या भी एक lifestyle disease है उसका इसलिए से incidence बढ़ रहा है कि हमारे खान-पान में जो westernized changes आ रहे हैं जो हम अपना मैदा से बने हुए चीजे या तेल से फ्राइट चीजे ये सब खाना प्रिफर करते हैं उसका कही न कहीं रोल है कि हमें diabetes हो रहा है बिकिस इस अलसो अ काइंड ओफ लाइश्चाल डिजीज, अ मेटबॉलिक डिजीज तो खान-पान अच्छा रखना, पौश्टिक खाना खाना आँखों के लिए बहुत जरूरी है और पालक वगेरा, अच्छे vitamins का सेवन करना खाने की जो daily का खाना है, ऐसा नहीं है कि हमें कुछ exotic के खाना है तो हमारे देशी खाने में already हमारे पास उपलब्ध हैं गाजर है, spinach है, oranges है इन सब में बहुत अच्छी मात्रा में पौश्टिक आहार तत्व पाए जाते हैं जो हमारी आँखों को balance रखने में और तंदुरस रखने में बहुत काफी फाइदा देते हैं तो उसको तो कभी नहीं भूलना बाकी smoking, alcohol ये सब चीजें हमारी आँखों को बुरी तरह से प्रभाव करती है smoking से हमारी जैसे नसों की नारिया हैं वो भी प्रभावित हो जाती है उसको vasso construction कहा जाता है जिससे की pressure के अलावा बहुत सारे reasons हैं जिससे काला मोतिया या आँखों पे दबाव बन सकता है नस हमारे सिकुड सकती है उसमें से एक कारण ये भी है कि high blood pressure या आँखों पे दबाव बनना smoking के कारण इनके कारण भी हमारी नजर जा सकती है तो ये बहुत जरूरी है आँखों का व्यायाम stress कम करने के लिए बॉडी का व्यायाम stress free रखने के लिए बहुत जरूरी है और जरूरी ही हमारा काला मोतिया का incidence कम होता है एम से हमारी studies भी है कि meditation या ध्यान या प्राण या प्राण याम की प्रक्रिया जो है वो आँखों का pressure कम करने के लिए stress कम करती है बॉडी में cortisol level कम करती है जिसके वैसे pressure कम होने में बहुत direct effect इसका आता है और इसके अलावा आँखों की कुछ exercises हम बताते हैं कई बर हमारा जो computer पे देखने का काम है या screen पे ज़्यादा देखने का काम है बोलते हैं पास की चीज़ पे नज़र टिका के रखना पांच मिनट तक उस पे रखना वो बहुत जरूरी है और इस चीज़ के लिए काफी ज़्यादा फाइदे मंद है तो अपने शरीर के साथ अपनी आँखों का ध्यान रखना बहुत बहुत आवशक्त है और यह हम सब के हाथ में है हमें डॉक्टर की विज़रत नहीं है इसके लिए ठीक है डॉक्टर इसके लावा मैं यह समझना चाहूंगी आजकल जो कॉस्मेटिक्स का स्थमाल है वो बहुत ज़ादा है क्वालिटी कैसी है कैसी नहीं है इस बात का भी ध्यान ठीक है जिनको पता है वो करते हैं लेकिन बहुत से ग्रामीड इलाके या उतने पढ़े लेके लोग नहीं है तो जो भी मिला उसको लगा लिया आँखों पे यह सारी चीजे हम देख रहे हैं तमाम एक्स्टेंशन्स हैं लैशे, एक्स्टेंशन्स की बात करें और प्रोड़क्स की बात करें क्या इन सब चीजों को लेकर भी सामधानिया बरतना ज़रूरी है बिल्कुल बरतनी चाहिए आँज हम बात कर रहे हैं और यह बहुत जरूरी है और इस्पेशली कास्मेटिक्स क्योंकि जो आँख का स्किन होता है अगर आप सब लोग अपना आँख को छूके देखेंगे आँख का स्किन बहुत मुलाइम होता है बहुत सॉफ्ट होता है तो इससे अब्सॉप्शन बहुत फास्ट हो जाती है और जो भी हम आइलाइनर, कास्मेटिक्स, आइब्रो पैंसल या मास्करा कुछ भी लगाते हैं आइस के उपर या आइस के आसपास लगाते हैं उसकी अब्सॉप्शन होती है काजल का इस्तेमाल जैसे करते हैं काजल तो आँख के अंदर बिल्कुल जाता है और जैसे हम बात अभी बार-बार ड्राइनस की बात हो रही है कि आँखोंक में जलन होना, लाली होना, बर्निंग होना ये कॉमन होता है और ये सब टियर फिल्म को एफेक्ट करती है तो काजल का इस्तेमाल तो आँख के अंदर कोशिश करिए जितना कम कर सकते अच्छा है इससे एक और बात हम कहना चाहेंगे कि अक्सर होता है जैसे बच्चा पैदा होता है तो मा उसके आँख में काजल लगाती है कि नजर ना लगे उसको तो ये बहुत कॉमन प्रथाती पहले ट्रकोमा होने की अब बहुत अच्छा है कि अब हिंदुस्तान में ट्रकोमा लगबाग खतम हो गया है क्योंकि सरकार ने बहुत कॉंसेंटरिट प्रोग्राम किया है ट्रकोमा इराडिकेशन का पर फिर भी आप आँख से जो काजल लगाते हैं एक बच्चे की आँख में दूसरे अच्छे की बाग आँख में इन्फेक्शन फैल जाती है तो बच्चों की आँख में तो बिल्कुल भी काजल नहीं लगाना है बड़े अगर कास्मेटिक्स का इस्तिमाल करते हैं तो मिनिममम यूज़ करना चाहिए आँख के अंदर और जब यूज़ करके उसको वाश आउट कर देना चाहिए शाम को बिल्कुल निकाल देना चाहिए और खासकर अगर आप कांटाइक्ट लेंस का इस्तिमाल कर रहे हो विद कास्मेटिक्स जो बहुत सभी लड़कियां करती है तो वो अलग तरीका होता है लगाने का जब कांटाइक्ट लेंस के लिए आप चाहेंगे तो आप अपने कांटाइक्ट लेंस स्पेशलिस से पूछ लेना कैसे लगाते हैं कास्मेटिक्स लेंस के उपर और लास्ट रिगार्डिंग लॉकोमा अगेन अगर आप लॉकोमा की ड्रग्स का सेवन कर रहे हैं तो काजल नहीं लगाईए आँख के बाहर चीज फिर भी लगा सकते हैं अंदर नहीं और एक इसी से मैं बात आपसे एक बारी बस जाहर कहना चाहूंगी कि होली आने वाली है बिल्कुल होली में रंगों में बहुत सारी नेगटिव चीजें होती हैं अलूमीनियम के पार्टिकल्स होते हैं बहुत चीजें मिली होती हैं कोशिश करिए होली खेलना अच्छी बात है पानी से खेलिए रंग से खेलिए गुबारे मत मारिए किसी को क्योंकि गुबारे से चोट लग सकती है और ये जो गुलाल होते हैं बिल्कुल सिंपल गुलाल लगाईए हम तो अपने घर में हमेशा जब खेलते हैं तो वो चंदन लगाते हैं या वो पत्तो का मिक्स करके लगाते हैं ताकि हम बाहर की चीज जादा इस्तेमाल ना करें आँक के आसपास तो बिल्कुल भी मत डाली है बिल्कुल ये बहुत ज़रूरी है दो और कॉलर भी हमारे साथ जुड़ गया है हमें पपु ने कॉल किया उत्तरप्रदेश से और नारायन सिंग नेगी हिमाचल से हमारे साथ जुड़े हुए हैं आप दोनों का बहुत-बहुत स्वागत है कारिक्रम में पपु जी पहले आप अपना सवाल पूछे बताएए जी टीवी के आवाज बंद कर दीजे और एक बार में प्रशन पूछे अपना अच्छा आपने किसी डॉक्टर को दिखाया है नहीं मैंने डॉक्टर को तो नहीं दिखाया हुए अच्छा ये कब से हुरी है समस्य आपको ये मुझे जी काफी बीन होगा मतलब साल बर से जादा होगा जी ठीक है और उम्र बता दीजे एक बर अपनी मेरी उमर है जी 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 चालिस टी चालिस ठीक है सुनी है डॉक्टर आपको क्या बता रहे है पपुजी ये बहुत कॉमन रीजन होता है कई बार सफेद मोतिया जब बनता है जिसको पस्चीरिस अब कैपसूलर कैटराइट कहा जाता है ये धूप में जाके आपका प्यूपल कंस्ट्रिक्ट करता है और आपको धुनला जादा दिखाए देता है तो ये एज भी ऐसी है और दूसरा चश्मे का नंबर जैसे हमने पहले भी डिसकस किया तो पर डॉक्टर से मिलना बहुत ज़रूरी है और इसके अलावा अन्य कारण भी हो सकते है पर बिल्कुल ठीक होती है आँखों की बिमारिया बहुत अच्छे इलाज है कैटरेट का भी आजकल बहुत ज़्यादा अच्छा इलाज है छोटे से चीरा लगा कर हम अल्टरसॉनिक तरीके से अंदर ही अंदर लेंस को घोल कर उसमें नया इंट्र ओकिलर लेंस जो कि आपको बिल्कुल बच्चे जितनी अच्छी नजर दे सकता है ऐसा कर सकता है घबराने के जुरत नहीं है अपने डॉक्टर से मिलने से पहले जरूर मिलिए अगर वो आपको सरजरी के लिए सलाह देते हैं तो जरूर करवाईए और आपको बहतर ही लगेगा और लेकिन मिलना बहुत जरूरी है सही सुझाफ पाना बहुत जरूरी है ठीक है और नाराइन सिंग नेगी हमारे साथ दूसरे कॉलर है नाराइन जी आप अपना सवाल बोच सकते हैं बताएए मैडम नाराइन नागेंदर सिंग नेगी बोर रहा हूँ नाराइन जी ठीक है नाराइन जी बताएए अपना सवाल में मुबाइल पर रात को कम्प्यूटर पर काम करती बार हर वर्त जो हाँ काला जस्मा लगाना पड़ता है अन्य था आंखी लाल हो जाती है या धूप में तो आंखों से पानी आना पड़ता है जी इसकी बज़ा से मैं दूसरा जस्मा नहीं लगा सकता पटासे उपर हो गई है तो वो जो भाई जस्मा नजर का है तो यह कहा जिल्दगी भर मुझे यह काहा जस्मा लगाना पड़ेगा और इसके लिए मुझे जो दवाई लिखी थी वो सिप्रो फ्लॉक्ट्वीन एंड डेक्ट्रा मैट्वो सुन तो यह यह मैं आंखों में डालता हूँ मुझे तो इस दवाई का सुझाब दिया जाएं तक यह जो आंखों की लाज़ी और रग जो है और यह कार तसमा धूब का रेंगो का रेवन का नहा बंदी थी थेक है नागी जी नहीं जी जो हमें समझ में आया कि आप मंडी में रहते हैं और आपने जो पहले गए थे मोबाइल टावर लगाने स्नो के लिए आपने काला चश्मा लगाया वो बिल्कुल ठीक है क्योंकि स्नो ब्लाइडनेस प्रिवेंट करने के लिए हम वो प्रोटेक्टिव आई वेर देते हैं ताकि उसमें जो स्नो से ब्लाइडनेस होती है आल्टर वालट रेडियेशन से रिफ्लेक्शन से वो नहीं हो पर उसके बाद आपने का वापिस अपन दिनों से कर रहे हैं अगर आप लाइन पर बने हुए हैं तो आप कितने महिने से दवाई का सेवन कर रहे हैं नेगी जी इनकी लाइन कट गई हो पर अगर आप सुन रहे हैं सर तो यही बात हो रही थी Dexamethazone एक steroid होती है तो steroid का सेवन नहीं करना चाहिए क्योंकि steroid आँख में बहुत सारे नुकसान कर देती है ठीक है एक बार हम पूछ लेते हैं आपने क्योंकि यह बहुत बड़ी बात बता रहे हैं नेगी जी अगर आप सुन पा रहे हैं तो बताईए आप जो दवाई का अस्तमाल है वो कब से कर रहे हैं ठीक है तो बिल्कुल ये क्योंकि ये दवाई का सेवन अकसर करते रहते हैं एक बार ये दवाई दी गई तो वह केमिसे ही में आपको पहले केड़ थी वो लगातार चलती रहती है तो एक तो वह सिप्रफ्रॉक्स उसलें डेक्सामिताजोन का कॉंबिनेशन आप बंद कर और जो भी आपके नजदीकी हस्पताल है वहां जाके कॉर्णिया चेक कराइए कॉर्णिया में अगर आप केरो ढूप में भी आपको काला चश्मा लगाने के आवश्कता पड़ती है एक तो कॉर्णिया चेक कराइए दूसरा सफे़ मोतिया चेक कराइए कि अगे.. पीछे आपका posterior subcapsular cataract ना बन रहा हो जो धूप में आपको कम नज़र दिखाता है और इसलिए वो हम थोड़ा photocromatic glasses देते हों कि धूप में आपका pupil डालेटेड रहे तो cataract और konia चेक कराईए और ciprofloxyslain dexamethasone combination प्लीज डालना आज से ही बंद कर दीजे बिलकुर तो ये जो जरूरी सला है वो डॉक्टर ने आपको दीख है इन बातों का खयाल जरूर रखिये आखिर में डॉक्टर शिकागुपता आप तुछ कहना चाहेंगी इसमें मैं ये आट करना चाहती हूँ कि कईबा नखूना बन जाता है जो पहाडों पर लोग रहते हैं जिसकी वेसे आखों में redness और persistent intolerance रह सकती है तो उसका सप्लोक्स डी से बहुत अच्छा effect आता है और patients को लगता है कि दवाई बहुत अच्छी है तो उसका भी जरूर चेक करवाएए और आजकल photochromatic glasses आते हैं तो आपको अगर चश्मे का नंबर है तो आप जरूर पहनिए वो चश्मे का नंबर और अपने optometrist से कहिए जो चश्मा बनाता है कि उसमें काली फिल्म लगाता है जो धूप में जाके काली हो जाए तो आप गॉगल्स और चश्मे का नंबर दूनों एक अठे इस्तिमाल कर सकते हैं नखूना अगर आपको हो गया है तो उसका operation किया जा सकता है जिससे आपको जो problem हो रही है दूप में वो ठीक हो सकती है और ऐसी कोई समस्या नहीं है आँखों की जिसका इलाज अच्छा ना हो आजकल बहुत advance तरीके हैं हमारे पास पर जरूरी ये है कि हम उन पर ध्यान दे अपने डॉक्टर से मिले और मंडी में तो बहुत अच्छे नित्रविशे शग्ये हैं जिनको हम जानते भी हैं तो आप जरूर उनसे संपर्क साथिये और हर चीज का इलाज है बिल्कुल डॉक्टर आखिर में आपकी क्या सला रहेगी आखिर में एक हमारे हम यहां पे गुर्णानकाई सेंटर में जो सरकारी हस्पताल है वहां पे एक मेडिकल कॉलेज है मुलानदर मेडिकल कॉलेज तो हम हर साल ग्लाकोमा वीक आने वाला है हर साल बच्चों से एक नाटक करवाते हैं तो एक दो चीज़ों ने बहुत इंपोर्टन्ट कहीं जो कि आप से मैं शेयर करना चाहती हूं जैसे कि दवाई का सेवन लोग बन कर देते हैं कि कॉंस्टन्ट मेडिकेशन इस नाट इजी तो एक बच्चे ने यही कहा कि अगर आपके पास 500 रुपे हो और आप से किसी ने 200 रुपे चीन लिये हो तो आप क्या करोगे तो कहती है मैं बाकी 300 बचा के रखूंगी तो उसने कर जो 300 बचे हुए उसी को बचा के रखना और यह गम नहीं करना कि 500 थे आप 300 रहे गए हैं तो जो भी आपके पास remaining vision है वो बहुत है वो काफी है रोज के काम के लिए और बाकी काम के लिए उसको preserve करें और prevention अगर हो सके तो best है उसी के लिए हम बार-बार यही कहेंगे कि गोनियोसकोपी, perimetry, visual field जो perimetry है, परदे की जाँच, नस की जाँच और pressure अगर यह चारो चीज़ें आप बोलेंगे अपने जो भी डॉक्टर को दिखाने जाते हैं कि डॉक्टर साब यह मेरी चारो चीज़ें करके मेरे को बताओ किस तरीका का मोतिया है और कई बारी ऐसे हमें लगता है कि जो भी चश्मा देने वाला है वही डॉक्टर है आप अफ्थल्मॉलिजिस के पास जाओ और खाली यह नहीं कि जो चश्मे देने वाले मैठे हुएं उन्हीं के पास आप जाके अपनी चेक अप कराई तो इन बातों का ध्यान जरूर रखना है जैसे डॉक्टर ने भी कहा है प्रिविंशन के लिए जात सबसे जादा जरूरी है और इस पर ध्यान देना खासकर 40 की उमर के बाद जैसे डॉक्टर ने बताया है इस पर ध्यान देना बहुत जादा जरूरी है इसे के साथ आईश्मान भव का जो समय है वो यहीं पूरा हो गया है डॉक्टर केजिती सिंग आपका डॉक्टर शिका गुपता आप दोनों मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया आईश्मान भव में मेरे साथ जुड़ने के लिए तो आज जो जरूरी सला और सुझाव दिये गए हैं पर आप ध्यान दीजिये और रहिए बिल्कुल स्वस्त अपनी आखों को भी रखिए बिल्कुल स्वस्त आप इस कारिकरिम को यूट्यूब पर भी देख सकते हैं और अपनी सला सुझाव और प्रतिक्रिया हमारे साथ साजा कर सकते हैं अपना अच्छे से खाल रखिये और मुझे दीजे इजाज़त नमस्कार कर दो कर दो कि अपना अपनी साजार बिल्कुल स्वस्त